नमस्कार,
Welcome to ultradot gaming.
और मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त सुभाषिस। आज के वीडियो में हम थोड़ा बहुत अपने आसपास को एक्सप्लोर करेंगे। एक्सप्लोर करेंगे मतलब हम थोड़ा जाके देखेंगे आसपास में क्या कुछ है कि नहीं है, क्योंकि हम यहाँ पे आके अपना छोटा एक बेस तो बना लिए, लेकिन आसपास क्या कुछ है कि नहीं हम देखे नहीं। और मैंने पिछले वीडियो में आपको दिखाया था कि मेरे बेस के एकदम बगल में ही है एक desert temple, तो पहले हम उसमें जाएंगे। और पिछले वीडियो में हम ये नेदर का पोर्टल बनाए और नेदर में जाके एक छोटा सा एक्सपी फार्म बनाए। अगर वो वीडियो आपने देखे नहीं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जरूर देख लीजिए। और ये है मेरा नेदर का पोर्टल जो है, और ये मेरा पीछे हमें इस जगह को थोड़ा बहुत क्लियर कर भी लिए थे, बहुत सारा पेड़ था यहाँ पर, हम सब हटा लिए। अब हम आज थोड़ा इधर उधर जाके देख लेंगे बगल में क्या कुछ है कि नहीं है मेरा, और थोड़ा कुछ मुझे एक्सप्लोर भी करना है, क्योंकि मुझे अभी तो जानना पड़ेगा मेरे आसपास में क्या कुछ है कि नहीं है। चलते हैं अब घर में। हम पहले कुछ सामान पहले ले लेते हैं जाने से पहले, जैसे मुझे एक बोट लगेगा, एक दूरबीन या फिर जो स्पाई ग्लास है उसको रेडी करना पड़ेगा, तो इसलिए हम एक शर्ट ले लिए। कुछ कॉपर भी लेना पड़ेगा अब मुझे, क्योंकि मुझे एक स्पाई ग्लास रेडी करना पड़ेगा। और ये देखिए एमाथिस्ट का ब्लॉक ये है, और इसमें मैं एक एमाथिस्ट का बड़ा वाला क्लस्टर हम ले लिए, इसको हम यहाँ पे प्लेस कर दिए। और ये एमाथिस्ट का क्लस्टर मुझे मिला था सिल्क टच वाला पिकैक्स से। और अब हम लेते हैं कुछ कॉपर, और ये हो गया मेरा स्पाई ग्लास। तो अब हम चलते हैं अपने नई खोज की तरफ। सब ठीक है इन्वेंट्री, थोड़ा हम फास्ट फॉरवर्ड कर लेते हैं वीडियो को। और एकदम बगल में ही मैं आपको पिछले वीडियो में दिखाया था desert temple, और ये और ये आ गए हम। सामने का बायोम थोड़ा हम देख लेते हैं। ये देखिए मधुमक्खियाँ यहाँ पर बहुत सारा है, ये एक्चुअली बहुत रेयर होता है लेकिन मुझे मिल गया था। और ये हम आ गए desert temple के अंदर। तो थोड़ा साइड में मुझे लाइट अप करना है, नहीं तो मॉब्स वगैरह आएगा बाद में। यहाँ से टेराकोटा वगैरह जो भी है हम सब ले लेंगे। पहले कुछ टॉर्च लगा देते हैं, पूरा रोशनी चाहिए मुझे। फिलहाल यहाँ पे जो भी मिलता है अब हम ले लेते हैं टेराकोटा वाला। ये जो टेराकोटा है ये थोड़ा काम आएगा मुझे, तो इसको पहले तोड़ लेते हैं। और ये नुबड़ा वाला हरकत, हम नीचे गिर गए, कोई बात नहीं। इसको थोड़ा हटा के ऊपर जाएंगे। और ये प्रेशर प्लेट को एकदम क्लिक नहीं करना चाहिए, नहीं तो ये पूरा टीएनटी का माहौल देख रहे हो आप, पूरा एकदम बूम।
और ये सब सामान मैं ले लूँगा। तो पहले मेरा आप इन्वेंट्री थोड़ा देख लीजिए, कुछ भी नहीं है। तो पहले मैं सबको तोड़ के ले लेता हूँ। तो कहाँ गया पिकेक्स, ये देखिए सब हम तोड़ के ले लेते हैं, फिर बाद में देखेंगे क्या कुछ नहीं मिला, क्या मिला कि नहीं मिला। तो इसमें इंचेंटेड वाला बुक फियर्सिंग और स्वाइपिंग एच थ्री है, बहुत अच्छा है, तो हम ले लेंगे। पहले सब तोड़ के ले लेते हैं, उसके बाद देखा जाएगा। ठीक है, तो अब ऊपर जाने की बारी है, तो हम इसको ही यूज़ करके थोड़ा ऊपर चले जाएंगे, क्योंकि मुझे ऊपर से अभी लेना है बहुत सारा टेराकोटा। और ये मेरा इन्वेंट्री आप देख लो क्या क्या मिला मुझे। थोड़ा खा लेता हूँ मैं और फिर ऊपर चलते हैं हम। आ गए ऊपर में, और मुझे यहाँ से थोड़ा बहुत ये टेराकोटा वगैरह सब लेना है, तो पहले मैं देख लेता हूँ। ये हिडन अगर कुछ मिल जाए तो हम ले लेंगे। ये हम बाहर में आ गए, ये है बाहर, और टेराकोटा वगैरह जो भी है हम सब ले लेंगे फिलहाल। यहाँ से थोड़ा ख़राब दिखेगा ये जगह, लेकिन मुझे तो अभी ज़रूरत है टेराकोटा का, तो हम ले लेते हैं। तो पूरा हम यहाँ से जितना भी हो सके माल सब कलेक्ट कर लिए। तो अब मुझे चलना पड़ेगा अपने घर में, क्योंकि एकदम बगल में ही है मेरा घर। तो पहले हम जाके पूरा जो सामान मुझे जो भी मिला हम सब रख के फिर जाएंगे नया जगह पे, नहीं तो इन्वेंट्री फुल करके बाहर जाने का तो कोई मतलब ही नहीं है। और अब हम आ गए, और अब हम लगाएंगे दो अलग चेस्ट, ताकि मैं आपको बाद में दिखा सकूं कि पूरा एक्सप्लोर करने के बाद मुझे क्या-क्या सामान मिला। सब यहाँ पे हम रख देंगे। जो सामान मुझे मिलेगा इधर उधर घूमने के बाद वो सब मैं यहाँ पे आके एक्सप्लोर करूँगा, ताकि मैं आपको पूरा दिखा सकूँ कि क्या-क्या मिला मुझे। अभी सब हम इन्वेंट्री अपना पूरा खाली कर लिए, सब अपने माल यहाँ पे रख दिए, और फिर चलते हैं अपने दूसरी जगह पे, मतलब हम जाएंगे फिर दूसरी दिशा में। और ये चलते हैं इस साइड पे मुझे एक विलेज तो दिख गया था पहले, ये देखिए सामने दिख रहा है लंबा टावर वाला, तो उसमें ही चलते हैं हम। आ गए, बहुत सारा हेवल है यहाँ पर, हम ले लेंगे। और ये खास तो कुछ नहीं मिला, हम नहीं लेंगे ये सब। तो थोड़ा जाके फिर इधर उधर देख लेते हैं क्या है कि नहीं है कुछ, अगर अच्छा मिलेगा तो हम ले लेंगे। ये देखिए एमरल्ड मिला तो हम ले लेंगे, क्योंकि मुझे एमरल्ड तो चाहिए। और ये वेपन स्मिथ का, और ये, और ये वेपन स्मिथ का घर है। एप्पल सब हम ले लेंगे, क्योंकि एप्पल मुझे चाहिए, और एप्पल से गोल्डन एप्पल होगा, और गोल्डन एप्पल को मैं बाद में यूज़ करने वाला हूँ। वैसे हॉर्स भी टेम कर सकता हूँ मैं गोल्डन एप्पल से, और खा भी सकता हूँ। और ऊपर जाके कुछ नहीं मिला खास, तो बाहर चलते हैं और भी कुछ देखते हैं क्या कुछ मिलता है कि नहीं मिलता है। ये सी पिकल को हम ले लेंगे थोड़ा बहुत, ये अंडर वाटर बहुत अच्छा लाइटिंग करता है तो ले लेंगे हम। और यहाँ पर भी कुछ खास नहीं मिला अभी मुझे, तो हम थोड़ा उस साइड पे जाके देखते हैं। थोड़ा वीडियो को मैं फास्ट कर रहा हूँ, आपको दिक्कत नहीं होगा शायद देखने में, आप समझ पा रहे होंगे। ये देखिए हम पूरा इस जगह को एक्सप्लोर कर रहे हैं, कुछ खास तो अभी। और ये सामने मिल गया जंगल बायोम। ये बहुत रेयर बायोम है, ये बहुत बहुत रेयर बायोम है और बहुत आसानी से मुझे मिल गया। तो फिर हम टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करेंगे और चले जाएंगे अब सीधा जंगल बायोम। और ये क्या है, ट्रेजर, उसमें भी ट्रेजर रहता है। तो पहले हम यहाँ पे थोड़ा देख लेते हैं और ये जो टेराकोटा वगैरह है सब हम ले लेते हैं पहले, फिर हम जाएंगे जंगल बायोम में और वो जो ट्रेजर मिला मुझे वो पहले हम कलेक्ट करेंगे। ठीक है, तो कहाँ गया मेरा बोट? नीचे भी है कुछ पोर्टल है, नीचे रुइन पोर्टल है। तो अभी तो मेरे पास कुछ खास एन्चेंटेड वाला नहीं है तो हम नहीं जाएंगे। तो आ गए हम जंगल बायोम में और ये है बैम्बू। ये बैम्बू फॉरेस्ट में सबसे अच्छा एनिमल मिलता है, मतलब सबसे अच्छा नहीं, मतलब यहाँ पे मिलता है panda जो कि बहुत ही रेयर है। और यहाँ पे मिलेगा मुझे पैरेट। तो पैरेट और panda दोनों ही हम देख लेंगे मिलता है कि नहीं मिलता है। तो हम एक बार जाके उधर पे अपना ट्रेजर वगैरह क्या मिलता है एक बार देख लेता हूँ। और ये बोट से चल पड़े हम, तो आ गए हम ऊपर जाके सीधा नीचे जंप मारेंगे। और इसमें दो जगह में ट्रेजर रहता है, मतलब दो चेस्ट रहता है। तो पहले तो रात हो गया है यहाँ पर, मैं सोने की कोशिश करता हूँ क्योंकि मुझे तो अभी कुछ फ़िलहाल मतलब अच्छा कुछ आर्मर वगैरह मेरे पास तो नहीं है। अगर जब मेरा पास अच्छा आर्मर हो जाएगा तब मैं और भी थोड़ा डेयर डेविल की तरह खेल पाऊँगा। सुबह तो हो गया, हम नीचे जाते हैं। पहले इस जगह को थोड़ा हम क्लियर कर लेते हैं, नहीं तो ऊपर में आने में थोड़ा दिक्कत हो जाएगा। ये मुझे इस जगह को थोड़ा कवर करना पड़ेगा, कॉबलस्टोन या जो भी है मेरे पास। मिल गया ट्रेजर। ये देखिए बहुत सारा एमरल्ड मिला, लैपिस मिला और कुछ आयरन का नगेट, और ये गोल्ड का भी नगेट है कुछ, सब हम ले लिए। और इस जगह को थोड़ा हम भर दिए थे। आसपास और भी थोड़ा देख लेते और भी कुछ मिल जाएगा तो हम ले लेंगे। कुछ खास तो नहीं मिला अभी तक, तो मैं ऊपर आ गया इसलिए। तो अब हम फिर से चलेंगे अपने जंगल में, क्योंकि मुझे जंगल से कुछ चीज़ मिलेगा जैसे कोकाओ बीन्स। और फिर हम चलते हैं थोड़ा इस साइड पे, देखते हैं क्या है कि नहीं है। और ये वाइन्स, इसको हम शेयर से ही तोड़ सकते हैं और नॉर्मली ऐसे तोड़ने से तो नहीं मिलेगा। ये क्या है, केव, ठीक है बाद में आके देख लेंगे हम, फिर आगे थोड़ा जाके देखते हैं।
और एप्पल मिला मुझे, ये एप्पल तो मुझे चाहिए बहुत सारा, हम ले लेते हैं एप्पल को और फिर चलते हैं। और बैम्बू भी हम थोड़ा बहुत ले लिए हाथ में। और ये जंगल में होता है jungle temple, तो अगर मिल जाएगा तो उसमें भी कुछ चीज़ या फिर सामान ट्रेजर मुझे मिल जाएगा। तो पहले हम थोड़ा आसपास देख लेते हैं। ये बायोम बहुत आसानी से नहीं मिलता है, तो मुझे तो बहुत ही आसानी से मिल गया, लक बहुत अच्छा है इसलिए मिल गया। और सामने थोड़ा डेजर्ट भी है यहाँ पर। हम थोड़ा वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर रहे थे। अभी तक मुझे पैरेट panda कुछ भी नहीं मिला, बेकार घूम रहा हूँ, अभी तो कुछ खास नहीं मिला। कोकाओ बीन्स भी नहीं मिला। और शायद यहाँ पे एक विलेज है और ये है कोकाओ बीन्स जो मैं बोल रहा था, ये है पूरा एकदम पका हुआ कोकाओ बीन्स। और ये नीचे जो दिख रहा है आपको ग्रीन कलर का, ये एकदम है आपका कच्चा है, तो इससे भी आपको कोकाओ बीन्स ही मिलेगा। ये देखिए ये मिला कोकाओ बीन्स। तो इससे क्या होगा, हम केक बना सकते हैं और नया ब्राउन डाई बना सकते हैं। तो आगे जाने की कोशिश करेंगे हम फिर से। ये केव वगैरह में तो नहीं घुसेंगे अभी हम। मुझे अभी सिर्फ आसपास में क्या है थोड़ा दिखना है और कुछ नहीं। और ये सामने एक विलेज है, तो हम एक काम करते हैं, एक बार विलेज में जाके थोड़ा देख लेते हैं। उससे पहले कुछ चीज़ हम कलेक्ट कर लिए। और ये यहाँ पे तो कुछ नहीं है अभी। विलेज में लोग हैं तो, या फिर मर गया, नहीं लोग तो है यहाँ पर, आयरन गोलेम भी है। खास तो कुछ नहीं मिला मुझे इस विलेज से, एमरेल्ड वगैरह भी नहीं मिला। और हम फिर ढूंढ रहे हैं अगर कुछ मिल जाए मुझे अच्छा। तो अभी तो मुझे कुछ नहीं मिला। और ये नीचे बहुत बड़ा केव है, तो रात को तो हम ऐसे स्पेंड कर दिए। और ये हम सोच रहे हैं कि आगे थोड़ा उस साइड पे जाके दिखे। और ये वांडरिंग ट्रेडर मिल गया तो देख लेते हैं। ड्रिप लीफ हम ले लेंगे, ये नया अपडेट में आया है तो मिल गया मुझे तो हम ले लिए। और थोड़ा आगे उस साइड पे जाके देखेंगे। ये मेरा स्पाई ग्लास बहुत अच्छा काम कर रहा है, हम देख पा रहे हैं बहुत दूर दूर से। ये देखिए आगे भी हम थोड़ा देख रहे हैं। और ये शायद लगता है सामने विलेज है एक, और भी एक विलेज है। तो हम तुरंत चलते हैं अपने उस विलेज की तरफ। आ गए इस विलेज में, तो यहाँ पर भी कुछ खास तो नहीं मिला, लेकिन जो भी मिला मुझे ले लूँगा मैं। बेरी तो मुझे चाहिए। और भी हम थोड़ा एक्सप्लोर करते हैं क्या मिलता है कि नहीं मिलता, देख लेते हैं। ये विलेज तो बहुत बड़ा है और एकदम समुद्र के किनारे पे है। ये ताइगा विलेज है। यहाँ पे पूरा स्प्राउस का सब बना हुआ है, मतलब स्प्राउस की लॉग यूज़ किया गया है। तो मैं तो हंट कर रहा हूँ अभी क्या सामान के लिए, तो अच्छा खासा तो कुछ नहीं मिला अभी।
और थोड़ा जल्दी मैं आपको दिखा रहा हूँ ताकि वीडियो लंबा ना हो जाए और आप बोर ना हो जाओ। और मैं यहाँ पे पानी में ऑक्सोलॉट देखा था, लेकिन अभी तो नहीं देख पा रहा हूँ। और फिर यहाँ पे मिला मुझे एमरल्ड कुछ, तो हम ले लेंगे एमरल्ड को। और ये तैगा का एक बहुत अच्छा चीज़ है, हम बहुत दूर से इसको देख पाते हैं क्योंकि यहाँ पे कैंप फायर होता है और कैंप फायर होने की वजह से बहुत दूर से नज़र आ जाता है। तो हम इस जगह को थोड़ा तो देख ही लिए, खास तो कुछ नहीं मिला, कुछ एमरल्ड तो मिला मुझे, हाँ वो भी काम का है। और हम रात को यहाँ पर स्पेंड कर लेते हैं, फिर चलेंगे हम नया दिशा में। तो कल का दिन तो मेरा यहाँ पर ख़त्म हो गया था और आज फिर चलते हैं नई दिशा में। और हाँ, अगर आप मेरा चैनल में नए हो तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपकी सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। ये क्या है, यहाँ पर तो कुछ नहीं है। तो मैं थोड़ा आगे जाने की कोशिश कर रहा हूँ, कोशिश मतलब कि आगे जा भी रहा हूँ। तो मुझे ये बहुत बड़ा अभी माउंटेन मिला, तो हम एक बार कोशिश करेंगे उसमें जाने की। चलते हैं माउंटेन की तरफ। आ गए हम माउंटेन में और ये पानी से ऐसे ऊपर में चले आए। और इस जगह पे केव एंड क्लिफ्स अपडेट में अभी गोट तो आ गया है इसमें, अभी तो नहीं मिला मुझे अभी तक यहाँ पर। और ये देखिए ज़ॉम्बी है, हम थोड़ा कोल को ले लिए और आगे चलते हैं। आगे थोड़ा हम एक रास्ता बना लेते हैं क्योंकि बार बार ऊपर नीचे करने में बहुत टाइम लगता है, उतना टाइम क्या देगा। और फिर आ गए हम इस साइड पे और ये देखिए इस साइड से आपको थोड़ा मैं दिखा दे रहा हूँ, ऊपर में पूरा बर्फ़ है एकदम। कुछ बर्फ़ मुझे लेना चाहिए, लेकिन बर्फ़ लेने से इन्वेंट्री पूरा फुल हो जाएगा क्योंकि 16 बर्फ़ की गोले से एक स्टैक भरपूर हो जाता है, तो ज़्यादा हम कैरी तो नहीं कर पाएंगे, इसलिए हम नहीं लिए अभी। और कुछ है मेरे पास, मतलब घर में कुछ रखा हुआ था मेरा, इसलिए हम आइस को थोड़ा इग्नोर कर दिए और चलते हैं फिर आगे। सामने एक प्लेन बायोम दिख रहा है, चल के देखते हैं कुछ खास मिलता है कि नहीं मिलता है। और ये देखिए फिर आगे हम एक और नया विलेज मिला मुझे, नया विलेज ही तो है, तो इसमें भी थोड़ा देख लेते हैं क्या कुछ मिलता है कि नहीं मिलता है। और ये विलेज के साइड में ना उल्फ रहता है, उल्फ या फिर डॉगी जो भी हो रहता है, तो उसको टेम करना पड़ता है हड्डी से।
तो अभी तो मुझे नहीं मिला कुछ डॉगी वगैरह, थोड़ा मैं घूम के देख लेता हूँ, अगर कुछ अच्छा सामान मिल जाए मुझे। ऊपर ये जंगल का बायोम ही है ऊपर में, तो फिलहाल तो विलेज में कुछ नहीं मिला मुझे खास, लेकिन फिर भी मैं हंट कर रहा हूँ, अगर कुछ अच्छा मिल जाए तो। थोड़ा हम अभी ऊपर उस साइड में जाते तो अच्छा होता। चलो यहाँ से निकल जाते हैं, टाइम वेस्ट मत करके। उस साइड पे क्या है वो, ऊपर में घोड़ा रखा हुआ है शायद, हाँ घोड़ा है। तो ऊपर में चलते हैं, ऊपर में अगर कुछ घर वगैरह हो तो हम देख लेंगे। कुछ तो नहीं है यहाँ पर, नहीं है, कुछ नहीं है। उल्फ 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 दिखा मुझे, ये तो उल्फ है। तो मेरे पास तो हड्डी नहीं है, तो इसलिए थोड़ा खाना दे के देखता हूँ मैं, लेता है कि नहीं लेता है। कहाँ गया उल्फ, कहाँ गया तू? अबे डॉगी कहाँ गया तू? खाना लेके आ गया मैं तेरे लिए। कहाँ गया, कहाँ गया? ये मतलब बहुत जल्दी दौड़ता है, पता नहीं कहाँ घुस गया। ठीक है चलते हैं, नीचे में ही चलते हैं, नीचे में ही चलते हैं। अब देखते हैं मिलता है कि नहीं मिलता है। ये विलेज की बगल में ही मिल जाता है ये कैट डॉगी जो भी है। तो इसको मुझे टेम करना पड़ेगा, तो इसके लिए हड्डी चाहिए। तो मैं इस जगह की कोऑर्डिनेट को नोट कर लेता हूँ, बाद में आके हड्डी दे के इसको टेम कर लूँगा, क्योंकि मेरे पास तो अभी हड्डी नहीं है और मैं घर से थोड़ा बहुत दूर भी हूँ। बाद में हम हड्डी को लेकर आएंगे और ये डॉगी को हम टेम करके लेके जाएंगे। इसको टेम करने के बाद ये अपने आप ही चला जाएगा। ये तो मिल गया डॉगी। ये देखिए, इस, इससे क्या होगा, अगर मैं इस डॉगी को टेम कर लेता तब मैं इसको खाना देने से ये ब्रीड करता, मतलब दो डॉगी को खाना देने से वो ब्रीड करता। और ये है एक रुइन पोर्टल, चलते उसमें। तो मैं तो डॉगी को टेम नहीं किया था तो इसलिए नहीं मिला। और ये मिल गया मुझे कुछ सामान, हम सब ले लेंगे। ठीक है, आगे एक और भी विलेज है, बहुत बढ़िया। तो मुझे बहुत विलेज तो मैं एक्सप्लोर कर लिया हूँ अभी तक, 3 या 4 विलेज तो हो गया मेरा, इसको लेके 4 विलेज होगा मेरा। तो हम चलते हैं, इसमें क्या कुछ मिलता है कि नहीं मिलता है देख लेते हैं। पहले हम अपना रात को बिता लेते हैं, बिता लिया रात। तो अब हम थोड़ा एक्सप्लोर करेंगे। कुछ खास तो मुझे नहीं मिल रहा है विलेजर्स के पास से, और सैडल भी नहीं मिला अभी। यहाँ से सैडल मिला मुझे, desert temple से मिला, लेकिन यहाँ से कुछ नहीं मिला अभी फ़िलहाल। और ये है क्या, यस, इसमें भी तो ट्रेजर रहता है। तो हम थोड़ा यहाँ पे एक्सप्लोर कर लेंगे, फिर जाएंगे वो पानी वाला ट्रेजर जहाँ पे रहता है, जो दिखा मुझे अभी, उस जगह पे हम जाएंगे, क्योंकि वहाँ पे थोड़ा बहुत एन्चेंटेड वाला माल मिलता है। और ये सैडल मिल गया, बहुत बढ़िया। तो हम देख लिए इस जगह को पूरा, कुछ नहीं मिला विलेज में। अब हम चलेंगे उस जगह पे। आ गए हम, और ऊपर से हम छलांग लगा के नीचे जाएंगे और फिर देख लेंगे अंदर क्या है कि नहीं है। अंदर है, मिल गया चेस्ट मुझे। तो कुछ रख के पहले हम खड़ा हो जाए बस। देखिए एमरेल्ड मिला, आयरन मिला, गोल्ड की नगेट, लैपिस, अच्छा है। हा हा हा। और ये फिर जंगल में आ गए हम। panda लेकिन नहीं मिला मुझे, तो panda को मुझे ढूंढना पड़ेगा, तो हम ढूंढ लेंगे। जंगल मिल गया तो panda भी मिल जाएगा, थोड़ा रेयर है panda लेकिन मिल जाएगा। तो हम आगे चलते हैं उस साइड पे। लगता है मेरा घर अब उसी दिशा में है, तो मुझे उसी दिशा पे ही जाना पड़ेगा। तो हम ये फिर इस जगह पे आ गए। मुझे इस जगह पे नहीं, इस साइड से चलना पड़ेगा। हाँ, ये इस साइड से ही चलना पड़ेगा। तो सूरज तो है अभी ठीक ठाक, कोऑर्डिनेट थोड़ा मैं देख रहा हूँ। और नीचे देखिए, नीचे मिल गया ocean temple. ये क्या बोलता है, ocean temple ही तो बोलता है इसको। अरे इसमें ही आके मुझे लेना पड़ेगा the heart of the sea को। तो यहाँ पे गार्डियन, गार्डियन बोलते बोलते ही आ गया। अरे बाप रे, ये तो खतरनाक अटैक भी कर दिए। ये देखिए एनिमेशन हो रहा है, स्टार्ट हो रहा है। तो मैं अभी क्या है, कुछ तोड़ नहीं पाऊंगा। अगर मेरे पास मिल्क होता तो हम मिल्क को पी लेते, फिर मेरा ये जो पोषण वाला जो अटैक, मतलब ये जो मेरा मतलब हार्म हो रहा है मुझे, ये नहीं होता। लेकिन दिख नहीं रहा है अभी। और मुझे मिल गया था वहाँ पर, तो यहाँ का कोऑर्डिनेट मैंने नोट भी कर लिया। तो बाद में आकर हम ले लेंगे हार्ट ऑफ द सी को। तो कोऑर्डिनेट मुझे मिल गया। और ये देखिए मेरे जो एनिमेशन दिख रहा है मुझे आपको, ये गार्डियन ने छोड़ा था, तो मैं अभी कुछ नहीं कर पाऊंगा। तो और ऊपर राइट साइड में आप देखिए, मेरा राइट साइड ऊपर में स्क्रीन का, वहाँ पर भी लोगो एक आ गया।
तो कुछ टाइम हम फिर फास्ट कर लेते हैं क्योंकि इसका ड्यूरेशन तो मुझे पता नहीं और पता नहीं है कितना देर तक चलेगा। ये देखिए मैं बेड को भी तोड़ नहीं पा रहा हूँ, ये उसी रीज़न से हो रहा है। तो अब थोड़ा टाइम मेरा वेस्ट का हो गया, उसके बाद फिर हम चलते हैं अपने घर की तरफ और मुझे जाना है इस साइड पे। तो हम चलते अब अपने घर की तरफ। मुझे अब लौटना है अपने घर में और इन्वेंट्री भी मेरा थोड़ा बहुत नहीं पूरा फुल ही हो गया है। सामान कुछ कलेक्ट कर लिया मैंने और जल्दी से जा रहा हूँ मैं अब अपने विलेज की तरफ। मुझे एक हॉर्स को टेम करने से अच्छा होता, लेकिन अभी तो वो हम नहीं करेंगे। और ये हम आ गए फिर से वो वाला तैगा विलेज में और फिर चलते हैं अपने घर की तरफ, क्योंकि मुझे तैगा से तो सब मिल गया था। अब हम आ गए अपने घर की तरफ, सामने ही है एकदम, हम समझ गए कहाँ पर है मेरा घर। अभी तो मेरे पास उतना इन्वेंट्री में जगह भी नहीं है कि हम कुछ कलेक्ट करके लेके जाए, तो फिर हम चलते हैं। और ये हम आ गए अपने घर में। पूरा जो सामान जो भी मुझे मिला इन्वेंट्री में जो भी है सब मैं अपने वो नया वाला चेस्ट में डाल दूंगा, ताकि मैं आपको पूरा दिखा सकूं कि क्या क्या माल मुझे मिला। और ये सब सामान आपने यहाँ पर डाल दिया देखिए। और ये सब देखिए एक्सप्लोर करने के बाद मुझे कितना सब सामान मिला। जाके पहले अपना बैम्बू को प्लांट करते हैं, ये बहुत अच्छा दिखता है, मतलब एकदम अ-, अलग ही लुक ला देता है अपना बेस का। और फिर हम जंगल में जाएंगे और जाके ढूंढ के लेके आएंगे panda को और टेम करके भी लाएंगे parrots को। तो हम थोड़ा बहुत अपने इस जगह पे बैम्बू को प्लांट करेंगे, देखेंगे कि कैसा लगता है। तो इसको ग्रो होने तक हमको वेट करना पड़ेगा। हम बोन मिल तो अभी नहीं यूज़ करेंगे, बोन मिल मेरे पास बहुत सारा है, लेकिन फिर भी हम वेस्ट नहीं करेंगे, जो भी हो हम इसको यहाँ पे प्लांट कर दिए। और आज का वीडियो मैं यहीं पर ही ख़त्म करता हूँ और आपको मैं दिखा देता हूँ कि कैसे मैंने पैरेट और panda को एक साथ अपने साथ में विलेज में लाया। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, अगर आप मेरा चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का जो बटन है उसमें ऑल का सिलेक्शन कीजिए ताकि सब वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए। तो और ये देखिए panda और पैरेट दोनों को हम बोट में लेके जा रहे हैं अपने घर में। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको दोनों ही दिख जाएगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।